चलो तो यहाँ से होती है आज की क्लास की शुरुआत। तो देखो, सबसे पहले तो आप इस चीज को समझो कि कल हमने किया था एटॉमिक मास, और एटॉमिक मास में मैंने बताया था किसी भी एक एटम के मास को बोलते हैं एटॉमिक मास। फॉर एग्जाम्पल मान लो सोडियम का जो मास है वो है आपका 23, तो 23 के पीछे जो लिखते हैं यू, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है यूनिफाइड मास, यूनिफाइड मास, ठीक है। और इसी का पुराना नाम क्या था? ए एम यू, इसको बोलते थे एटॉमिक, एटॉमिक मास यूनिट। ये होती है आपकी एटॉमिक मास यूनिट। अब हम बोल तो देते हैं कि यार, अ, इतना यूनिफाइड होता है सोडियम का मास, आपको पता है इसका मतलब क्या है, गहराई क्या है, और जो सच्चाई है उसको ध्यान से सुनना। क्या कोई बच्चा बताएगा एक प्रोटॉन का मास कितना होता है? एक प्रोटॉन का मास कितना होता है? एक प्रोटॉन का मास, बहुत बढ़िया कोशिश थी इसकी, लेकिन रियलिटी है, बिल्कुल साक्षी है, रिपीट होगा आज की क्लास में। अ, you have to give 40 minute, आपको 40 मिनट मेरे को देने होंगे जिसमें फॉर्मूला मास भी रिपीट होगा। देखो 1 प्रोटॉन है तो 1 प्रोटॉन का जो मास होता है वो होता है one point six six into ten raise to power minus twenty four gram. ये 1 प्रोटॉन का मास ग्राम में है। इसी तरह 1 न्यूट्रॉन का मास नियरली नियरली सेम होता है one point six seven into ten raise to power minus twenty four gram, यानी इतना फर्क है, यानी लगभग लगभग दोनों सेम ही है, ठीक है। अच्छा, अब आपको यहाँ समझना होगा 1 इलेक्ट्रॉन का मास कितना होता है, वो होता है nine point one ten raise to power minus thirty one K G है, तो माइनस ट्वेंटी सेवन ग्राम। तो माइनस ट्वेंटी सेवन ये इतना स्मॉल है as comparison to both of them, इन दोनों के कंपैरिजन में ये जो है वो इतना स्मॉल है कि इसको हम नेग्लेक्ट कर देते हैं, लेते ही नहीं। यानी अगर आपने सोडियम का, अगर ये सोडियम का ऐसे करके एटम बना रखा है तो इसके अंदर प्रोटॉन कितने होंगे आपके 11 होंगे, न्यूट्रॉन कितने होंगे 12 होंगे, और इलेक्ट्रॉन कितने होंगे इसके चारों तरफ ये इलेक्ट्रॉन कितने होंगे ये भी 11 होंगे, ठीक है ना। सोडियम के अंदर जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है, मान ये है प्रोटॉन, ये है न्यूट्रॉन और ये है आपका इलेक्ट्रॉन सोडियम के अंदर, ठीक है। सोडियम 11 23, नीचे लिखते हैं एटॉमिक नंबर, ऊपर लिखते हैं एटॉमिक मास आने वाला है जो कि। अच्छा, तो यहाँ पर इन प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के नंबर को जोड़ दो, ऐड कर दो, बताओ क्या आया, आ गया ना 23। तो ये 23 को हम बोल देते हैं सोडियम का atomic mass unit A M U. लेकिन आप सोच के देखो, एक प्रोटॉन, एक प्रोटॉन और एक न्यूट्रॉन, आप एटम को देख भी नहीं सकते, आप खुली आँखों से एटम को देख भी नहीं सकते तो प्रोटॉन को क्या देखोगे? तो कई बच्चे कहते हैं सर ये एटॉमिक मास यूनिट क्या है, मतलब इसको हम, हम किसी का मास ग्राम में तो समझते हैं, किलोग्राम में समझते हैं, एएमयू में क्या है उनको समझ में नहीं आता कभी भी। इसीलिए ध्यान से देखना, असल में ये 23 एएमयू न्यूट्रॉन और प्रोटॉन के मास के इक्वल है, यानी प्रोटॉन का मास इक्वल है नियरली न्यूट्रॉन के मास के इक्वल है एक एटॉमिक मास यूनिट के, एक एटॉमिक मास यूनिट के, यानी इन तीनों का मास कितना होता है 1.66 10 की पावर माइनस ट्वेंटी फोर ग्राम। अगर कोई कहे कि सोडियम का मास एटॉमिक मास यूनिट में नहीं, ग्राम में निकाल के दिखाओ, कैसे निकालोगे? सोडियम इज इक्वल टू 23 और एएमयू जो वैल्यू है उसको मल्टीप्लाई कर दो इससे, क्योंकि 23 एएमयू है ना, यहाँ तो एक एएमयू एक प्रोटॉन एक न्यूट्रॉन के, या फिर बोलो एक न्यूट्रॉन के मास के इक्वल होता है, और एक प्रोटॉन एक न्यूट्रॉन का मास अभी अभी हमने देखा कि ये तो इतना ग्राम होता है, ये तो इतना ग्राम है, दोनों नियरली सेम है, इलेक्ट्रॉन को हम लेते ही नहीं, इग्नोर, ठीक है ना। तो ये प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का जो मास होता है वो एक एएमयू के इक्वल होता है, इतने ग्राम के इक्वल होता है। तो फिर सोडियम का पूरा मास को एक ग्राम में निकाल के दिखाओ, एक सोडियम एटम, सिर्फ एक सोडियम एटम याद रखना, उसका मास ग्राम में निकाल के दिखाओ तो 23 एएमयू होता है। अब एक एएमयू तो इसके बराबर होता है, तो इसको इसे मल्टीप्लाई कर दो, लो जी मल्टीप्लाई करने के बाद ये आपका आंसर किसमें आ गया, ग्राम में आ गया। तो एक sodium atom, one sodium atom का मास आप ग्राम में भी निकाल सकते हो इस तरीके से, नहीं तो ये रट्टा मार रखा है, एक सोडियम 23 एएमयू, एक एएमयू कितना होता है, एक एएमयू होता है आपका 1.66 10 की पावर माइनस ट्वेंटी फोर। तो आपने क्या सीखा, आपने अब तक कुछ सीखा तो बहुत खास ये सीखा कि वन एटॉमिक मास यूनिट असल में इक्वल होती है ग्राम में अगर चेंज करो तो one point one point six six into ten is to power minus twenty four gram, इतने ग्राम के इक्वल होती है वन एटॉमिक मास यूनिट। इसको रजिस्टर के टॉप पे हाईलाइट करना, लिखना और उसको अच्छी तरह से हाईलाइट कर देना, one A M U is equal to इतने ग्राम, ठीक है।